नमस्कार फ्रेंड, आज मैं बना रही हूँ हरी मिर्च की डिफरेंट टाइप की रेसिपी। इसको हमने दूध से बनाया है। आप अगर एक बार इस रेसिपी को बना कर के चख लेंगे तो बार बार बनाकर खाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने ली हैं एक पाव हरी मिर्च। ये मोटी वाली मिर्च हैं, इनको हमने अच्छी तरह से धो करके साफ़ करके रख लिया है। ये मिर्च ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है, हल्की सी तीखी होती है, तो इनको हम पकौड़े वगैरह में यूज़ करते हैं। ये वही मिर्च हैं। फिर भी आप एक बार दाने निकाल कर चख लें। अगर आपको लगे कि ये तीखी है तो इसके दाने निकाल दें, लेकिन मैं यहाँ मिर्च के दाने नहीं निकाल रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा तीखी नहीं है। तो इनको मैं ऐसे ही कट कर लेती हूँ। गोल गोल छोटे छोटे साइज़ में मैं इनको काट करके तैयार करती हूँ। मिर्च कट के रेडी हो गई हैं। यहाँ पर मैंने कुछ मिर्चें निकाल ली हैं और इतनी को मैंने काट लिया है। तो मैं अभी इतनी ही मिर्चों से रेसिपी बनाने वाली हूँ। इनको रखती हूँ साइड में। अब मैं एक पैन ले लेती हूँ। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो ये सौंफ एक चम्मच, जो हम खाना खाते हैं बस वही चम्मच है। काली मिर्च के दाने आठ से दस, जीरा एक छोटा चम्मच और ये सफ़ेद तिल ये भी एक छोटा चम्मच है। चार चीज़ों को हमने डाल लिया। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। पैन को अब हम गैस पर चढ़ा देते हैं। फ्लेम को हम स्लो रख रहे हैं और अब हमें इनको धीमे धीमे ड्राई रोस्ट करना है। दो मिनट के लिए भून लेते हैं हल्का सा, बस नमी निकल जाए। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और अब इन मसालों को हम ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं। मसाले ठंडे हो गए हैं तो अब हम इन्हें मिक्सर में डालते हैं और इनको पीस लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। तो ये देखिए हमने पीस लिया है और हल्का सा दानेदार, ये इस तरह से थोड़ा सा दानेदार है। तो ऐसे ही हम पीस के मसाला को रेडी करते हैं। तो अब हम फटाफट गैस पर चलते हैं और पैन चढ़ाते हैं। एक टेबल स्पून तेल डालते हैं और तेल हमारा हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम डालेंगे चौथाई छोटा चम्मच हींग। इसको हल्का सा भून लेते हैं और अब हम तुरंत ही इसके ऊपर मिर्चें डाल देते हैं। फ्लेम हमने स्लो रखा हुआ है और अब हम दो से तीन मिनट तक मिर्च को भून लेते हैं। फ्रेंड, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर दीजिएगा और अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी रेसिपी आप तक आसानी से पहुंच सके। तो ये देखिए मैंने दो तीन मिनट तक मिर्चों को भून लिया है।
अब यहाँ पर हम ऐड करते हैं थोड़े से सूखे मसाले। तो हल्दी आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च कश्मीरी है आधा छोटा चम्मच, धनिया 2 छोटे चम्मच। धनिया को थोड़ा ज़्यादा डालना है और इनको थोड़ा सा चला लेना है, जस्ट आधा मिनट के लिए। ये मसाले भी थोड़े से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो ये हमने एक बड़ा कप दूध का लिया हुआ है, इसको हम डाल देते हैं। और आप चिंता मत कीजिए, मिर्च में दूध डाला है लेकिन ये दूध फटेगा नहीं और इसको खोल कर ही पकाना है। मिर्चों को हमें ढककर बिल्कुल नहीं पकाना है। इसी तरह से हिलाते हुए दूध को सुखाना है और जब ये मावा बन जाएगा तो मिर्च का तीखापन भी कम कर देगा और इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी आएगा। तो इसी तरह से चलाते हुए हमें सुखा लेना है। ये देखिए काफ़ी सूख गया है। तो सिर्फ 5 मिनट लगे हैं और मिर्च हमारी सूख कर तैयार भी हो गई है। इनको ढककर तो पकाते ही नहीं हैं। तो अब हम यहाँ पर डालते हैं सूखे मसाले जो हमने रोस्ट करके पीस करके रखे हुए थे। इन मसालों को अब हम डाल देते हैं। अब हम मसाले के साथ मिर्च को 1 मिनट के लिए और भून लेते हैं। मिर्च में सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। ये मिर्च ना ही अचार है, ना ही चटनी और ना ही सब्जी, लेकिन ये तीनों का स्वाद देती है। आप एक बार बनाकर देखिए, इसमें आपको तीनों के स्वाद मिलेंगे। तो अब हम यहाँ पर नमक डाल देते हैं। तो ये हमने आधा छोटा चम्मच सादा नमक लिया हुआ है, आधा छोटा चम्मच काला नमक, दोनों नमक ज़रूर डालें। और ये उतनी ही हमने चीनी ले ली है, 1 छोटी चम्मच है। अब हम अच्छे से इन तीनों को मिला लेते हैं। चीनी तीखापन बैलेंस करती है। तो अब इस समय पर हम यहाँ डालेंगे नींबू का रस। ये हमने आधा नींबू लिया हुआ है और इसको हम पूरा निचोड़ देते हैं। ये डालना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही बढ़िया इससे स्वाद आता है। नींबू हम पहले नहीं डालेंगे, नहीं तो दूध फट जाएगा तो वो पनीर जैसा हो जाएगा, लेकिन ये मावा का टेस्ट देता है, इसलिए दूध को हम पहले डालते हैं और नींबू को बाद में। फ्लेम को करते हैं बंद। अब हम मिर्चों को ठंडा कर लेते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया मिर्च बनकर तैयार हुई है और इसको एक हफ्ते तक हम फ्रिज में आराम से स्टोर कर सकते हैं। और जब हम रोज़ का खाना खाते हैं तो उसका टेस्ट बढ़ाने के लिए ये मिर्ची टेस्ट मेकर का काम करती है। ये तीनों का टेस्ट देती है, ऐसा लगता ही नहीं है कि ये चटनी है या अचार है या सब्जी है, लेकिन ये वाकई बहुत अच्छी लगती है। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी ये आसान रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। और इस टेस्टी रेसिपी को एक बार आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे नहीं पता मैं इस रेसिपी का क्या नाम दूँ, वैसे मैं इसको घर में मिर्च मसाला बोलती हूँ। तो इस मिर्च मसाला की रेसिपी को आप बताइए कि मैंने कैसी बनाई है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।